Okay students, I know writing task 1 का वेटेज कम होता है, 1/3 band score होते हैं उसके, लेकिन अगर आप writing task 1 में कुछ वैरायटीज़ लेके आओ, आई I mean mean, इतना डिफिकल्ट तो होता नहीं है, सारा स्टेटमेंट गिवन है उसमें से देख के ही लिखना है, बट थोड़े से चेंजेस वेरिएशंस लेके आओ तो आपकी स्कोर इंक्रीज हो सकती है, तो ओवरऑल स्कोर पे इम्पैक्ट तो पड़ेगा ना। तो अच्छी बात है, इस पर भी थोड़े से एफर्ट कर लेते हैं हम। जब मैंने राइटिंग टास्क 2 के ऊपर वीडियो बनाई तो मुझे कुछ स्टूडेंट्स ने बोला था कि task 1 के ऊपर भी वीडियो बनाओ। चलो तब तो टाइम लगा नहीं, तो मैंने सोचा अब क्यों ना इस पे डिटेल में अपलोड कर दें वीडियो। और हाँ, सबसे पहले एक मिसकंसेप्शन मैं दूर करना चाहती हूँ, उसके बाद मैं आपको बताऊँगी कैसे वैरायटी लेके आनी है अपने टास्क में। कई स्टूडेंट्स कहते हैं कि राइटिंग task 1 3 बैंड का होता है और राइटिंग टास्क 2 6 बैंड का। नो, ऐसा कुछ नहीं है, दोनों ही 9 9 बैंड के होते हैं। हाँ, 1/3 ज़रूर होता है। कैसे, मैं आपको बताती हूँ। जैसे task 1 की जो स्कोर आई प्लस टास्क 2 की जो स्कोर आई प्लस टास्क 2 की स्कोर दोबारा से काउंट होएगी, डिवाइडेड बाय 3, इसलिए इसको 1/3 बोलते हैं। लाइक आपके task 1 में 6 आ गए तो यहाँ पे 6.5 कर देते हैं, task 1 में 6.5, टास्क 2 में 6 प्लस 6 डिवाइड करोगे 3, जितनी स्कोर आएगी ओवरऑल आप पे ऊपर इम्पैक्ट पड़ेगा। तो ऑब्वियस सी बात है, यहाँ पे सेवन, सेवन पॉइंट फाइव आ रहा है, यहाँ पे 6.5 आ रहा है, तो कम अगर आप करोगे डिवाइड तो आपका स्कोर इंक्रीज ही होएगा ना। नहीं यकीन आता तो मैं आपको ये बताती हूँ। देखो बैंड स्क्रिप्टर देखो 9 बैंड का क्यों होता, अगर राइटिंग टास्क 2 6 बैंड की होनी है तो, और राइटिंग task 1 अगर 3 बैंड की है तो इसका भी बैंड स्क्रिप्टर 9 बैंड का क्यों है। सी 9 बैंड क्यों, ऑब्वियसली सबके आउट ऑफ 9 में से ही आएंगे स्कोर, आपको इस वे से डिवाइड करके आपकी स्कोर मिलेगी। चलो अभी मैं आपको बताती हूँ कि introduction, ओवरऑल एंड बीपीज में, बॉडी पैराग्राफ्स में कैसे वैरायटी लेके आनी है। तो कई स्टूडेंट्स ना कुछ मिस कर देते हैं। लाइक देखो introduction में 3 चीज़ें इंक्लूड करना बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या है, व्हाट, व्हेन एंड वेयर। मतलब जो उन्होंने गिवन की दिया होता है, ऑलरेडी ईयर्स गिवन दिए होते हैं, या फिर कहाँ लोकेशन, क्या हुआ, कब हुआ, कहाँ हुआ, ये आपने बताना ही है। कई जगह पे ईयर्स नहीं दिए तो कोई बात नहीं, अगर ईयर्स कई बार दिए होते हैं उन्होंने ना बिटवीन 2009 एंड 2015 गिवन है, ठीक है, तो आप क्या लिख दो, फ्रॉम टू कर दो। चलो आपको इतना तो ऑब्वियसली पता होएगा ना, अगर बिटवीन है तो उसके साथ एट, सॉरी एंड आता है, बिटवीन 2009 एंड 2015, फ्रॉम 2009 टू 2015 ये आता है। Over the period of years count करके लिख दो कितने हैं वो।
In the years 2009 and 2015 इसके अकॉर्डिंग आप थोड़ी सी वैरायटी लेके आ सकते हो introduction में भी। और कई स्टूडेंट्स को पता नहीं चलता introduction में लिखना क्या है, तो आप इस वे से ये इंक्लूड करना ही करना है। इसलिए ही बोलते हैं सबसे पहले आपने प्लानिंग करनी ही करनी है। प्लानिंग करो कि इसमें क्या क्या इंक्लूड करना है। कई बार स्टूडेंट्स क्या करते हैं, डाटा किसी और चीज़ का होता है, लिख किसी और चीज़ के बारे में देते हैं। मतलब लाइक परसेंटेज किसी, जैसे मान लो जेंडर की है, किसी और चीज़ के बारे में लिख दिया, तो वो मिस्टेक्स नहीं करनी, इसलिए प्लानिंग करनी है। Like I we you opinion वगैरह नहीं बताना आपको, ये तो पता ही है ना, ये वर्ड्स नहीं यूज़ करने हैं आपने। सारी डिटेल्स कवर करने की नीड है। हम्म, मैंने टिक भी लगाया है, क्रॉस भी, मतलब अगर आपका डाटा लाइक 150 वर्ड्स नहीं बन रहा तो आप डिटेल्स कवर कर लो सारी। अगर आपको लगता है बहुत सारी डिटेल्स हैं, ज़्यादा कवर करेंगे, एक्सटेंड लाइक इसकी अपर लिमिट तो वैसे होती नहीं है, उन्होंने मिनिमम 150 वर्ड्स बोला होता है। अगर आप 180 तक करो ठीक है, 200 250 करोगे ना आपका बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूम होएगा। और उसको आपको पता ही है टास्क टू, task 1 के ऊपर 20 मिनट से ज़्यादा नहीं लगाने होते। टारगेट वैसे यही रखो कि 15 मिनट्स लगाएं, 2-3 मिनट प्रूफ रीडिंग करें कि कुछ रॉन्ग तो नहीं हो गया, फिर टास्क 2 कर लो। लेकिन कई बार फिर भी अगर आपके 20 लग रहे हैं कोई बात नहीं, लेकिन 20 से ज़्यादा लगना आपके टास्क 2 के ऊपर इम्पैक्ट डाल सकता है। इसलिए कहते हैं सबसे पहले टास्क 2 किया करो, ठीक है। तो यहाँ पे सारी डिटेल कवर करने की नीड नहीं है। जैसे बाई चांस आपका टास्क 2 पे टाइम लग गया, task 1 एंड में कुछ इतना टाइम नहीं बचा, आप कुछ ना कुछ तो देख के लिखना है, तो आपकी हैबिट बनी होगी कैसे कैसे वैरायटी लेके आनी है, उसके अकॉर्डिंग करोगे तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। आपके task 1 में एंड में सारी डिटेल कवर ना करो, इकट्ठा करके कुछ ना कुछ लिख दो, तो आपका एटलीस्ट कंप्लीट तो हो जाएगा ना। लेकिन टास्क 2 में ऐसे करोगे आपके स्कोर डिडक्ट होने के चांसेस ज़्यादा हैं। चलो ओके, मैं आपको introduction और ओवरऑल के बारे में थोड़ा सा ही बताऊंगी, बिकॉज आई डोंट थिंक कि उसमें इतना कुछ जानने की नीड है। बट जो वेरिएशंस मेन लेके आनी होती हैं बीपीज में लेके आनी होती हैं। हाँ चलो आप बीपी व एक बीपी बना लो बॉडी पैराग्राफ, या फिर दो बना लो, वो आप पे डिपेंड करता है, एक पे भी चलेगा, बट वेरिएशन वहाँ पे ज़्यादा ज़रूरी, यहाँ पे भी इंपॉर्टेंट है, ऑब्वियस सी बात है। Introduction आपका फर्स्ट इंप्रेशन जा रहा है, देखिए ठीक है। अब मैं आपको बताती हूँ इसको कैसे करना है। अगर मैं सबसे पहले ये देखते हैं, ये सिर्फ मैं आप चाहे स्क्रीनशॉट ले लो, क्या जो मर्जी कर लो, लिख लो, क्योंकि यहाँ से आपको डिफरेंट डिफरेंट वेज में कर सकते हो। जैसे कि स्टार्टिंग कैसे कर दो, the given, supplied, shown, provided, presented, कुछ भी लिख दो। The given chart shows the comparison of, इस वे से आपके अकॉर्डिंग जो भी वो गिवन है ना वो। अरे हाँ, एक बात मैं बता दूँ, अगर उन्होंने स्टेटमेंट में सिर्फ चार्ट लिखा है और आपको नहीं पता कि ये कौन सा वाला चार्ट है, डायग्राम है, प्रोसेस है, कुछ भी, कई बार कन्फ्यूजन होती है ना, तो कई बार भूल जाते हो ये पाई चार्ट था, अरे मतलब वो माइंड में नहीं आता, ऑब्वियस स्टक हो जाता है, ठीक है। तो आप ना जो उन्होंने गिवन है ना चार्ट, चार्ट का चार्ट ही लिख दो, चेंजेस करने की नीड नहीं है। अगर आपको लगता है कि, अ, ये ना पाई चार्ट है लेकिन वो बार चार्ट था, तो आपने बार लिख दिया तो नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ेगा, माइनस में जाएगा। ऐसे नहीं करना, नहीं श्योर हो तो मत लिखो। हाँ, अगर उन्होंने पा-, ब-, चार्ट लिखा है तो आपने देखा पाई चार्ट है और आपने करेक्ट लिख दिया तो उसका पॉजिटिव पड़ेगा। मैं ये नहीं कह रही कि आपका आधा बैंड इंक्रीज हो जाएगा, बट पॉजिटिव इम्पैक्ट पड़ेगा। छोटे छोटे फैक्टर से पॉजिटिव इम्पैक्ट पड़ने से आपका ओवरऑल स्कोर इम्प्रूव हो सकता है। ठीक है, ये तो मैं बस ऐसे ही सोचा चलो आपको बता दूं कि आपको डिफरेंट वे में कैसे लिख सकते हो। मतलब द प्रेजेंटेड डाटा डिस्क्राइब्स, ऑब्वियसली बात है कि आपने यहाँ पे प्रेजेंटेड लिखा है तो प्रेजेंट्स नहीं लिखेगा ना, थोड़ा डिफरेंट लिखना है। या फिर द टैबुलर रिप्रेजेंटेशन प्रेजेंट्स, वो आपके अकॉर्डिंग जो भी लगता है, जो गिवन है, जैसे डिफरेंस बताए हैं, परसेंटेज है, कुछ भी करके आउटलाइन लिखना है, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कैसे आपने कनेक्ट करके वो लिख देना है। ठीक है, एक मैंने वो एग्जांपल दे दी। या फिर the shown bar graph outlines the difference between, कुछ भी करके आपके अकॉर्डिंग वो आ गया। अभी मैं आपको छोटी सी एग्जांपल देती हूँ। लाइक मान लो यहाँ पे लिखा है the table below gives information about a restaurant's average sales in three different branches in 2016। तीन ब्रांचेस अलग अलग आ गई। ठीक है, एवरेज सेल के बारे में है। अभी हम इसकी introduction कैसे फॉर्म करेंगे। द टेबल बिलो गिव्स लिखा है ना, द गिवन टेबल कंपेयर्स, कंपैरिजन हो रहा है तीनों का, किसमें, एवरेज सेल्स ऑफ ईयर 2016, उन्होंने 2000, क्योंकि हमें कुछ ट्विस्ट करके लिखना है ना, सेम टू सेम नहीं लिखना। 2016 नीचे लिखा है, हम ऊपर, हमने ऊपर लिख दिया एवरेज सेल्स ऑफ 2016 ऑफ द रेस्टोरेंट, रेस्टोरेंट के बारे में यहाँ पे उन्होंने बोला है, uh, इन थ्री डिफरेंट ब्रांचेस, हमने कैसे लिख दिया, which has its branches in three different states of city Vancouver. Vancouver कैसे, बिकॉज यहाँ पे उन्होंने लिखा हुआ है। थोड़ा सा चेंजेस आ गए, इतना डिफिकल्ट नहीं है, आपको task 1 पे स्ट्रेस लेने की नीड ही नहीं है। जो गिवन है, जो मैंने ये बताया है, ये तो मैंने सिर्फ एक एग्जाम्पल दी, ये बताया है, इसके अकॉर्डिंग जो आपको लगता है अलग अलग प्रैक्टिस करोगे ना, स्टार्टिंग में थोड़ा टाइम लगेगा, बाद में आपका अच्छे से हो जाएगा। ठीक है, वो लिख लिया। उसके बाद ओवरऑल ओवरव्यू, ओवरव्यू में भी कंफ्यूज होने की नीड नहीं है, कुछ नहीं खास होता, कुछ भी नहीं, ट्रेंड्स बता दो बस। मतलब कि आपने ओवरऑल ओवरव्यू नहीं लिखना है, ओवरऑल लिख के आगे कुछ भी आपको किसी वे से स्टार्ट करना है, like it is apparent that, it can be observe that, it is clear, lucid, the highlighting features of the graph are. देखो मैंने इसको ब्रैकेट में क्यों लिखा है, अगर एक ही फीचर है, feature of the graph is, अगर मैंने एस लिखा है मतलब आपके ज़्यादा फीचर्स हैं, the highlighting features of the graph are, जो भी है उसके अकॉर्डिंग आप बता सकते हो। तो इसमें कुछ खास नहीं करना है, एवं अननेसेसरी स्टूडेंट टाइम वेस्ट करते हो इसके ऊपर। देखो, या फिर मैक्सिमम मिनिमम बता दो, हाईएस्ट लोएस्ट बता दो, या फिर बोल दो कि सब में, मान लो कि सब में चेंज हुआ, सिर्फ एक में नहीं हुआ, तो सबका चेंज हुआ, फ्लक्चुएशन शो हुई, एक्सेप्ट किसमें नहीं हुई उसका बता दो। अगर दो है तो बोल दो इसमें, एक पहला वाला बता दो कि चलो जैसे मैंने यहाँ पे बोला है, इसी रेस्टोरेंट के बारे में बोला है कि रेस्टोरेंट्स ब्रांच इन वैंकूवर, और ये मेरी गलती से स्पेस आ गई, स्पेस नहीं आनी थी, इसके साथ ही लिखना था, ठीक है। Georgia Street was at top among two other two branches in fetching highest sales value, whereas Vancouver की दूसरी जो ब्रांच थी showed the least amount money collected. तो हाईएस्ट और लीस्ट वाला बता दिया हमने, द हाईएस्ट द लोएस्ट वाला उसके अकॉर्डिंग कर दिया हमने, ठीक है। ये इसको भी डिफरेंट वे में कर सकते थे, like Georgia Street had highest sale value, सिर्फ ऐसे लिख देते, आपको ये नहीं लिखना आना कोई बात नहीं, सिर्फ हमने कंपैरिजन करना है, ठीक है। वेयर एज करके दूसरा वाले में क्या है वो बता दिया, वेयर एज कर दो या फिर वाइल लिख दो, जो भी लिखना है। आपको ये तो पता है ना कि आपको डाटा नहीं लिखना होता ओवरऑल में, ना ही परसेंटेज कुछ नहीं लिखने होते। और अदर्स, सॉरी अदर्स, अदर्स वाली ना इन्फॉर्मेशन कई बार गिवन होती है ना कि सारी इतनी इन्फॉर्मेशन है, अदर्स में करके लिखा होता है कि लग क्या है। अदर्स वाला भी आपको नहीं लिखना है, आप स्टार्टिंग पैराग्राफ की स्टार्टिंग में भी मत लिखा करो, यहाँ पे भी ओवरऑल में अदर्स की बात नहीं करनी है, उसको इंक्लूड मत किया करो, ठीक है। ईयर्स लिख सकते हो अगर आपने लिखने हैं तो, अगर वो उसके बिना नहीं काम चल रहा तो, अदरवाइज जो कुछ भी आपको ये फिगर्स वगैरह परसेंटेज वगैरह नहीं देने की नीड, ठीक है। चलो अभी आते हैं मेन चीज़ पे, जहाँ पे स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम होती है एक्सप्रेस करने में। देखो ये हैं डिफरेंट डिफरेंट वे जिससे आप कर सकते हो एक्सप्रेस। इसको देखने की ज़रूरत नहीं है, एक्चुअली मैं जब यहाँ पे लिख रही थी ना तो मैंने ऐसे रख के लिखा तो वो सारा आ गया उसके ऊपर, ठीक है। इसको नहीं देखना, यही है। मतलब देखो मैं आपको इसके एग्जाम्पल्स भी दूंगी, नो वरीज। वेयर एज, वाइल, मैं आपको सबकी बताऊंगी, रिस्पेक्टिवली कैसे यूज़ करना है, वर्ब, एडवर्ब, एडजेक्टिव, नाउन कैसे करना है, सब कुछ बताऊंगी। मैं सिर्फ बता रही हूँ कि इस वे से आप इसको कर सकते, ये डिफरेंट डिफरेंट वैरायटीज लेके आ सकते हो। आप चाहे इसका स्क्रीनशॉट ले लो या लिख लो, ठीक है। बाय कंट्रास्ट, फ्रॉम टू, आप आई थिंक आपको फ्रॉम टू तो पता ही होएगा। फ्रॉम टू और बिटवीन एंड तो सारे यूज़ करते ही होंगे। इंक्रीज बाय इंक्रीज टू वो थोड़ा सा डिफरेंट है, मैं आपको बता दूंगी कैसे करना है। अरे हाँ, आपको ये पता है ना, इंक्रीज बाय कितना इंक्रीज हुआ वो लिखना है, इंक्रीज टू जितना वहाँ पे जितना परसेंटेज या जितना पहुँच गया। चलो मैं आपको डिटेल में बाद में बताऊंगी, स्टार्टिंग से चलते हैं, ठीक है, क्योंकि आपको यहाँ से कन्फ्यूजन ना हो जाए अगर मैं बिना फिगर्स के बताऊंगी तो। ओके, आपको पता क्या करना है, मैंने सिंपल लिया एक न्यूज़पेपर, वहाँ पे आया रिजल्ट की बात, वहाँ से ही आप इजीली देख सकते हो कि उन्होंने कितना अच्छे वे से कंपैरिजन किया हुआ है, ठीक है। There has been a marginal increase of, कितना इंक्रीज आया वो बता दिया, in the pass percentage as against last year. आपको मैं बता दूं, जैसे इन्होंने हाफ ऊपर हाफ नीचे लिखा है ना, आपको नहीं करना, टा-, ना task 1 में ना टास्क 2 में करना होता है, इसका, इस बात का ध्यान रखा करो। चलो यहाँ इन्होंने तो लिख दिया, हमने मेन देखना है कि किस वे से कंपैरिजन किया है। There has been a marginal increase of, कितना इंक्रीज आया वो बताया है, in the pass percentage as against last year. तो अगर आप किसी ईयर से कंपैरिजन कर रहे हो तो आप ये लिख सकते हो कि कितना इंक्रीज वगैरह डिक्रीज वगैरह आया, अगेंस्ट करके सेंटेंस लगा सकते हो। इसके अलावा मैं आपको एक बात बताती हूँ, रुको। अगर मान लो आपको दिया है 2002, 2008, इसका डाटा दिया है, ठीक है, तो आपको क्या करना है, कई स्टूडेंट्स क्या करते हो कि, अ, लाइक इनका कंपैरिजन आपस में कर सकते हो ना, ये इंक्रीज हुआ, पहले से इतना था, डबल हो गया, डाउन चला गया, डिक्रीज हो गया, कुछ भी करके, राइट। जब हमें आपस में ही डिफरेंट डिफरेंट फिगर्स दिए हो, मान लो कि एक ही ईयर दिया हो, उसमें आप नहीं लिखोगे कि इंक्रीज हुआ डिक्रीज हुआ, क्योंकि उसमें डिफरेंट डिफरेंट डाटाज हो, डिफरेंट डिफरेंट फिगर, अ, क्या बोलते हैं, कंटेंट होता है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम देखें कि आपका कितने स्कोर आए थे, टू नाइन्थ में कितने स्कोर थे, टेंथ में कितने स्कोर थे, अगर हम कंपैरिजन करें तो इंक्रीज डिक्रीज कर सकते हैं ना कि पहले से इंक्रीज हुए, पहले से डिक्रीज हुए, ठीक है। लेकिन अगर आपके सिर्फ नाइन्थ स्टैंडर्ड के देखें कि मेरे मैथ में इतने आए, इंग्लिश में इतने आए, तो मोर देन लेस देन आएगा ना। समझ आ रहा है आपको कि अगर हमें डिफरेंट डिफरेंट ईयर्स दिए हों, मान लो कि 2009 की बात है, 2010 की बात है, अलग अलग ईयर्स हैं, तो इंक्रीज डिक्रीज करेंगे अगले साल, अरे मेरे पहले से मार्क्स ज़्यादा आए हैं, बढ़ गए हैं, कम है, ऐसे नहीं है ना, वो ऐसे करेंगे ना आप अगले साल के बाद डिफरेंट डिफरेंट ईयर्स दिए होंगे तभी आपने कंपेयर इस वे से करना, इंक्रीज डिक्रीज करके। लेकिन अगर एक ही ईयर दिया है उसमें ही डिफरेंट डिफरेंट एलिमेंट्स दिए हैं तो आपको क्या करना है, मोर देन लेस देन। जैसे मेरे इंग्लिश में ज़्यादा मार्क्स आए, मैथ में कम रह गए, ठीक है, समझ आ, इस ये एग्जाम्पल से आपको ईजिली क्लियर होएगा बिकॉज स्टूडेंट्स मिस्टेक करते हैं ये वाली, इसलिए वो मैं समझाते हुए कुछ छोड़ के ये बता रही हूँ कि ये मिस्टेक नहीं करनी आपने। सबसे पहले प्लानिंग में यही देखना है कि आपको इंक्रीज डिक्रीज बोलना है या मोर देन लेस देन बोलना है, ठीक है। चलो यहाँ पे वापस आते हैं। ये तो हमारा अगेंस्ट वाला हो गया, ये हो गया ना अगेंस्ट वाला।
अभी हम नेक्स्ट देखते हैं। हाउएवर, हाउएवर आपको पता है ना कैसे यूज़ करते हैं, जब हमारा कुछ डिफरेंट हो, बट की तरह, लेकिन ओके ये हमारा इंक्रीज uh, हुआ है, लेकिन the number of students scoring above 90% and 95% have reduced this year. Okay, जिन्होंने 90% और 95% किए स्कोर किए वो इस साल कम हो गए, चाहे कि पास परसेंटेज ज़्यादा हुआ, लेकिन जिन्होंने 90% एंड 95% किए स्कोर वो रिड्यूस हो गए बाय कितने स्कोर से रिड्यूस हो गए, by 3% and 1% respectively. अभी रिस्पेक्टिवली का मत, क्या मतलब होता है? रिस्पेक्टिवली मतलब जो फिगर पहले दी है उसका पहले से साथ करेंगे। लाइक like जो इन्होंने 90% स्कोर किया था वो 3% से डिक्रीज हो गए, जिन्होंने 95 किया था वो 1% से डिक्रीज हो गए। मतलब पहले वाला पहले वाले के साथ आएगा, सिर्फ एक 90% एंड 95% लिख के रिस्पेक्टिवली नहीं लिख सकते बिकॉज दोनों की डिफरेंट बातें हैं। हम कंपैरिजन क्या कर रहे हैं, 90% जो अबव 90% स्कोर करते थे उनका 3% से डिक्रीज हो गए, रिड्यूस हो गई इस साल स्कोर। जो 95 का था वो 1% से हो गई। होप आप सबको क्लियर हो रहा है। ये रिस्पेक्टिवली करके भी हो गया। वैसे वेयर एज द वाइल आप इजीली कर सकते हो, जैसे मैंने यहाँ पे वेयर एज बोला कि वेयर एज वो इंक्रीज हो गया, वाइल करके दूसरा का डिक्रीज हो गया, कुछ भी करके वो इजी ही है। ठीक है, यहाँ पे भी उन्होंने रिस्पेक्टिवली वाली बात की है। चलो यहाँ पे उन्होंने वाइल भी लगाया, रिस्पेक्टिवली भी लगाया है, बताती हूँ कैसे। While girls have achieved a pass percentage of, okay उन्होंने परसेंटेज बता दी कितनी परसेंट है। Pass percentage of boys and transgenders is 90.14 and 78.95 respectively. While करके जब हम बात करें ना, जब गर्ल्स ने, जबकि गर्ल्स ने कितनी की अचीव, इतनी कॉमा, अभी हम दूसरा, दूसरी बात करेंगे, कॉन्ट्रास्टिंग करेंगे। लाइक पहले गर्ल्स की थी, अभी डिफरेंट की आ गई बॉयज़ एंड ट्रांसजेंडर की। बॉयज़ की एंड ट्रांसजेंडर की कितनी थी रिस्पेक्टिवली, यानी कि बॉयज़ की जो सबसे पहले बॉयज़ का बोला है तो परसेंटेज पहले बॉयज़ की होएगी, ट्रांसजेंडर का बाद में बोला है तो परसेंटेज बाद में उनकी होएगी। ठीक है, next, over 1.84 lakh students scored above 95% and more than 41,000 students score above 95% scores. हम्म, यहाँ पे तो चलो डिफरेंट वे में कर सकते हैं। हाँ, विच करके भी उन्होंने किया है, अगर वो कुछ नहीं बना तो विच लगा लो भी। Total of 18.773 lakh students appeared in the exam, out of which total कितने थे उनमें से कितने पास हो गए वो बता दिया, फिर टोटल बता दिया। और वैसे आई डोंट थिंक कि ये वाला आपको एग्जाम में ऐसे आपके ग्राफ्स वगैरह में होता है, ये चीज़ें होती हैं। अगेंस्ट कर सकते हो, रिस्पेक्टिवली कर सकते हो। ठीक है, उसके अलावा बोले तो सिंपली उन्होंने क्या किया है देखो, the pass percentage in Delhi was went up by around 5%, मतलब उनकी 5% है नहीं, बाय मतलब 5% से इंक्रीज हुई है, अराउंड 5% मतलब उसके 5% के बाद है, अ, पास ही है, सॉरी, या फिर अप्रॉक्सीमेटली कर सकते हो, ठीक है। While the pass percentage in 2009 was eighty, eighty point nine seven, it has been recorded at, okay, कि ये वेंट अप इंक्रीज हो गई, ठीक है। 2019 में कितनी थी ये, अभी इंक्रीज हो गई, कितनी रिकॉर्ड हो गई, मतलब पहले वाले बोला कि 5% इंक्रीज हो चुकी हैं, 19 में इतनी थी, दूसरे में बता दिया। सिर्फ आपने ये बोला ना कि वो, अगर आप कई स्टूडेंट्स क्या गलती करते हो, सिर्फ बोल देते हो कि 5% इंक्रीज हुआ तो फिर अगली डाटा पे आ जाते हो, लेकिन इसके बारे में पहले आपने कहीं बात नहीं की ना, तो पहले कितनी थी अभी कितनी हुई, तो उनमें से किसी एक चीज़ के बारे में बोलना तो है ना आपने, क्योंकि कई स्टूडेंट आप करते हो कि सिर्फ आप आधा लिख लोगे कि 5% इंक्रीज हुआ, डेट से छोड़ दिया, लेकिन पहले कितना था कम से कम वही बता दो कि पहले कितना था, कि पहले 2019 में ना एटी, 80% थी और which increased by around 5%। अगर आप ऐसे भी लिख रहे हो ना which increased by around 5%, वो भी चलेगा, लेकिन सिर्फ परसेंट कितना इंक्रीज हुआ, पहले कितना था बाद में कितना हुआ, वो नहीं लिखोगे ना तो रॉन्ग होएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखें, उन्होंने यहाँ पे सिंपली बताया हुआ है, जरूरी नहीं सारे, अ, कॉम्प्लेक्स करने, वैरायटी लेके आनी है, सिंपल भी बोल सकते हो कि फॉरन उनका बोल दिया अचीव कितना किया 98.69%, लास्ट ईयर कितना था, सिर्फ इतना था, दैट्स इट। ओके, एक और आता है followed by the best performance कितनी थी, सबसे पहले किसकी थी उनका लिख दिया, उनकी पास परसेंटेज कितनी थी, फॉलोड बाय मतलब सेकंड नंबर पे वो आ रहे हैं, आप फॉलोड बाय करके भी लिख सकते हो, आई डोंट नो मैं कैसे भूल गई फॉलोड बाय वाला। फॉलोड बाय जाने की पहले फर्स्ट वाला कौन था, फॉलो, जरूरी नहीं सिर्फ फर्स्ट के बारे में बोलना है, आप किसी के बारे में बोल सकते हो कि इसकी इतनी थी फॉलोड बाय दूसरे वाले की, मतलब उससे कम होनी चाहिए, ऑब्वियसली बात है। जैसे ये फर्स्ट बेस्ट वाला परफॉर्मेंस बोल दिया, सेकंड वाला बोल दिया फॉलोड बाय लिख के इतना है, ठीक है। आप इन, अ, बिटवीन इन और ये तो लगा ही लेते हो, कौन सा था, वेयर इज, हाँ ये वाला, हम्म, अभी देखें अनलाइक, अनलाइक अगर आपको लगता है कि आपको डा-, आपके पास टाइम नहीं है लिखने का, तो आप डाटा कवर फटाफट कर सकते हो कि unlike girls comma boys showed a sharp increase, the percentage of boys who pass the exam showed a sharp increase. मतलब अनलाइक गर्ल्स, लाइक का क्या मतलब होता है, लाइक मतलब उसके जैसा, अनलाइक मतलब उसके जैसा नहीं, मतलब गर्ल्स ने वो नहीं किया, गर्ल्स का इंक्रीज नहीं हुआ। आपको बताने की नीड नहीं है गर्ल्स के बारे में, बिकॉज आपने पहले ही बोल दिया अनलाइक गर्ल्स या फिर अनलाइक स्कोर्स ऑफ गर्ल्स या कुछ भी, वो आपने पहले ही बोल दिया हुआ है, उसके बारे में डिटेल में नहीं बताने की ज़रूरत। कोमा लगा के नेक्स्ट वाले बॉयज़ का बोल दो कि उन्होंने क्या किया। तो ये वाला भी स्ट्रक्चर आप यूज़ कर सकते हो अनलाइक वाला। वैसे आई थिंक आप पास्ट, पैसिव वाला तो आप यूज़ कर ही लेते हो, तो उसमें आई डोंट थिंक कि आपको कुछ बताने की नीड है। पैसिव आपको पता है ना, कुछ भी लाइक, अ, यहाँ से अगर हम देख के बताएं तो होल्ड ऑन, यहाँ पर नहीं है, बट आप जैसे वो पैसिव में ईडी लगा के वॉज इंक्रीज ऐसे कुछ करके कर देते हो ना, वो आप आ, कर सकते हो। तो वैसे तो मैं एक लिंक में डाल दूंगी वीडियो जहाँ पे मैंने पैसिव के बताया है, मॉडल वर्ब्स का भी बताया है, इवन की राइटिंग टास्क टू के वैरायटी ऑफ सेंटेंस स्ट्रक्चर कैसे फॉर्म करने हैं उसका भी बताया, तो मैं लिंक में डाल दूंगी, उसका कोई स्ट्रेस लेने की नीड नहीं है। थोड़ा सा हमें हम फटाफट रैप अप करते हैं इसको बताते हुए कि जैसे स्टूडेंट को कन्फ्यूज़न रहती है कि ये कितना है, ये स्लाइट, ग्रेजुअल, सिग्निफिकेंट, शार्प, मैं सिर्फ बताने के लिए कि थोड़ा आपको हिंट मिल जाएगी कब आपने कम, थोड़ा सा बहुत ही कम चेंज है तो क्या क्या लिखना है आपने, चेंज के अकॉर्डिंग वो सब कुछ लिखना है, ठीक है। तो अरे हाँ, ये हमारा इंक्रीज्ड बाय और इंक्रीज टू था ना, आपको यहाँ से क्लियर हो गया होगा ना। मैंने इंक्रीज्ड बाय, इंक्रीज्ड बाय मतलब बाय अराउंड फाइव परसेंट, मतलब कितने परसेंट का इंक्रीज हुआ, दोनों का वो डिफरेंस बता रहे हैं। लाइक पहले एटी था फिर एटी फाइव हो गया, ठीक है, फाइव परसेंट इंक्रीज हुआ, इंक्रीज्ड टू, टू मतलब कहाँ पे पहुंच गया, कितनी particular percentage, increase to eighty five percent या फिर रिकॉर्डेड एट एटी फाइव परसेंट ना, उसके अकॉर्डिंग इंक्रीज टू एटी फाइव परसेंट ये आ गया। लेकिन बाय जब लिखना होता है ना, बाय का ध्यान रखा करो, बाय का कितने परसेंट का इंक्रीज हुआ है वो लिखना है आपने, उस चीज़ पे ध्यान देखना है कितना चेंज आया वो देखना चेंज के बारे में, ठीक है। अगर हम वर्ब, एडवर्ब, एडजेक्टिव, नाउन का देखें तो अगर उन्होंने सिंपली लिखा है कि आपको पता ना वर्ब वैसे कौन सी होती है, जैसे उन्होंने लिखा है राइज, ये फर्स्ट फॉर्म आ गई, रोज सेकेंड, राइजन, मतलब पास में तो रोज लगाओगे ना आप, the amount rose by five percent, the percentage rose by five percent, ठीक है, ऐसे कुछ लिख सकते हैं। द परसेंटेज, जिसकी भी परसेंटेज की बात करनी है वो लिख देते हैं, रोज बाय फाइव परसेंट फाइव परसेंट से इंक्रीज हो गया। अभी हम इसको कैसे चेंज करेंगे? इसको हम नाउन में कैसे कन्वर्ट करेंगे? क्योंकि वर्ब के साथ आपको पता है एडवर्ब कैसे एल वाई लगा सकते हैं हम। द इट रोज सिग्निफिकेंटली ऐसे कर सकते हो ना एल वाई ये वाले। अगर यही सारी चीज़ों के साथ एल वाई लगा दोगे तो वो एडवर्ब बन जाएगा, ठीक है? अगर हमने इसी चीज़ को थोड़ा सा ट्विस्ट करके लिखना है तो हम क्या करेंगे? एडजेक्टिव प्लस नाउन लिख लेंगे। ना, अभी वर्ब को हम नाउन कैसे बना सकते हैं? इसी को हम एडजेक्टिव बना सकते हैं। ये एडजेक्टिव है। ये एडजेक्टिव है, इसके साथ मान लो एल वाई लग गया शार्पली ये एडवर्ब बन गया, ठीक है? अभी हमने वर्ब को नाउन कैसे बनाना है, ठीक है? तो हम क्या करेंगे? राइज अ राइज अलग अलग है। राइज वॉज़ सीन या फिर कैन बी सीन ऐसे करके, या फिर there was a rise of five percent समझ रहे हो ना? अगर आ, मतलब अगर हमारा वर्ब है ये उसके आगे आर्टिकल लग गया। आर्टिकल लगने से वो हमारा नाउन बन जाएगा। कई बार क्या होता है इंक्रीज मान लो इंक्रीज की बात करते हैं हम। ठीक है ये हमारा वर्ब है। वर्ब की फ़र्स्ट सेकंड थर्ड फॉर्म्स होती है ना नाउन नहीं है। नाउन कैसे होएगा? एन इंक्रीज या फिर कई जगह पे, हर जगह पे आर्टिकल नहीं लगता, कई जगह पे एंड में M M E N T लगता है। इंक्रीमेंट कर सकते हैं। An increment M E N लगता है लाइक हाँ कैसे? पनिश ये है हमारा वर्ब बिकॉज़ हम इसके साथ ई डी लगा देंगे, क्या हो जाएगा? सेकेंड फॉर्म थर्ड फॉर्म लग जाएगी। इसी को हमने क्या करना है? Noun punishment they were punished by the police officers ऐसे मैं सिर्फ़ एग्जाम्पल दे रही हूँ कैसे करना है। या फिर the punishment was given to them was police officers ऐसे कुछ करके मतलब आपको अगर डिफरेंट डिफरेंट वर्ड्स नहीं आ रहे, आपके अगर ये लिमिटेशन आपकी ये प्रॉब्लम आती है कि डिफरेंट डिफरेंट वर्ड्स नहीं जा जाते, एक वर्ड को ही डिफरेंट वे में आप ट्विस्ट करके कर सकते हो यूज़ ठीक है? तो इसको आप इस वे से जैसे आ, इसका अकॉर्डिंग इसके अलावा डिक्रीज़ का हो गया मोस्टली आपको यही करना है इंक्लाइन वगैरह ये कुछ करना होता है। तो क्या करना है आपने? एक जगह पे वर्ब एडवर्ब लगा दिया वर्ब यानी कि फ़र्स्ट सेकंड थर्ड फॉर्म हो सकती है। अगर आपका टेंस चेंज होएगा तो आपकी फॉर्म्स भी चेंज होएँगी, आपको पता है ना ये? नहीं पता तो टेंसेस वाली वीडियो मैंने बनाई है, वो देख लेना ओके लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी मैं। और जो नाउन है ये बाकी चीज़ें नहीं चेंज होएँगी। वर्ब प्लस उसका एडवर्ब लिखेंगे हम। देयर और the percentage rose significantly by five percent ठीक है?
बाय फाइव, ठीक है। यहाँ पे adverb, adjective plus noun, there was a significant rose, there was a significant rise in the percentage, ऐसे कुछ करके, ठीक है, समझ आ रहा है ना। ये सारे हैं एडजेक्टिव, इसके साथ अगर आपने एल वाई लगा दिया तो बन जाएंगे एडवर्ब। वर्ब प्लस एडवर्ब लगेगा, वर्ब वर्ब है तो आपको पता चल जाएगा आसानी से। एडजेक्टिव पहले आएगा फिर नाउन आएगा, तो जो आपका ये रॉन्ग ना हो, इसलिए मैंने ये सारा कुछ लिख दिया है। होप आपको ये क्लियर हो गया होएगा। जितनी मैंने वीडियोस बोलनी है बोली है डिस्क्रिप्शन में बता दूंगी। और ये सारी जो है ये वो कैब वाली, ये सारी भी मैंने सेपरेट वीडियो जैसे मैं बनाई है, मैं ये इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। तो होप आप वो वीडियोस भी देख लो ताकि जो आपको पूरी क्लैरिटी मिल सके, कोई मिस्टेक ना कर लो। और अगर आपको थोड़ा सा एक बार वीडियो देखने से, एक दिन अच्छे से बैठ के वीडियो देखने से आपकी स्कोर अच्छी हो रही है, तो ऑब्वियसली इस बात का बेनिफिट उठाना चाहिए ना आपको। अगर मान लो कि task 1 आपका इजीली हो जाता है, सेवन, सेवन पॉइंट फाइव आ गए, मान लो टास्क 2 में थोड़ी सी गड़बड़ हो रही है, सिर्फ 6 ही बन पाए हैं, तो अगर हम प्लस करेंगे, चाहे इसका वेटेज कम है, तो देखिए ना, अगर हमारा seven point five plus six plus six करेंगे तो ओवरऑल हमारी स्कोर बूस्ट होएगी ही। हम करके ही देख लेते हैं। वेट अ सेकेंड, मेरा फ़ोन कहाँ गया? या मान लो आपके आगे सेवन पॉइंट फाइव में एक task 1 में, दूसरे में मान लो सिक्स सिक्स ही आ पाए। अगर हम डिवाइड करेंगे 3 के साथ, 6.5 बन गई ना आपकी स्कोर। यही आपको, आपने अच्छे से फोकस नहीं किया, इसमें भी 6 आए उसमें भी 6 आए, तो ओवरऑल तो आपको चलो 6 ही बनेगी। या फिर बाई चांस इस पर ज़्यादा गड़बड़ कर दी आपने, डाटा अच्छे से देखा नहीं, सिंपल लिख दिया, जैसा ज़्यादा वैरायटी नहीं लेके आए, तो चाहे आप 6 दूसरे वे टास्क 2 पे ज़्यादा फोकस करके 6 ले आए हो, डिवाइड किया 3 के साथ तो कम हो रहा है ना ओवरऑल। चलो मान लो कि आपका 6 बन जाएगा, क्योंकि आई थिंक 5.8 के कारण तो आपका पूरा 6 ही मानेंगे, लेकिन हमने ख़राब करना ही क्यों अभी, अगर हमारे 6.5 आ सकते हैं अच्छे से, क्यों ना लें। और वैसे भी हमें, हम इसका भी 6 क्यों सोच रहे हैं राइटिंग टास्क 2 का, इसमें भी मैंने आपको वैरायटीज़ बताई हुई हैं कि कैसे आपने यूज़ करना है, आपके कैसे स्कोर बूस्ट हो सकती है। और सेवन फोर सेवन स्कोर वीडियो भी देखना आप, जहाँ पे मैंने बताया 7 स्कोर पाने के लिए आपको सेवन, कम से कम 7 कॉम्प्लेक्स लेके आने ही है, और वो वैरायटी उसमें भी कैसे लेके आनी है वो भी मैंने बताया हुआ है। होप आपको ये सब कुछ अच्छा लगा। आप अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करना ताकि जो सारे बेनिफिट उठाओ और इकट्ठे जाओ फ़ौरन भी। और आप अगर आपको कोई डाउट है तो कुछ इन्फॉर्मेशन लेनी है तो आप मेरे इंस्टाग्राम पेज पे मुझे डीएम कर सकते हो। इवन मैं अपने न्यू क्यू कार्ड्स की जो सितंबर में पीडीएफ आएगी उसका अपडेट भी अपने इंस्टाग्राम पेज पे दे दूँगी। और ये जो डाटा है ये सब कुछ ये ये भी मैं अपने टास्क वहाँ पे अपलोड करती हूँ, जैसे ये सेवनटीन को अपलोड किया था, ऐसे करती ही हूँ अपलोड। और general task one two, speaking task one two three, सभी चीज़ें वहाँ पे अपलोड करती हूँ ताकि स्टूडेंट डेली प्रैक्टिस करें। और इवन कहीं उनमें से कईयों को स्टूडेंट को टास्क आता भी है फाइनल एग्जाम में, वो भी मैं अपडेट कर देती हूँ। होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि आपको बाकी वीडियोस के, न्यू वीडियोस के, न्यू थिंग्स जो मैं अपलोड करूँगी, न्यू वीडियोस करूँगी, उसका नोटिफिकेशन मिलता रहे और आप फटाफट वीडियो देख के अच्छे स्कोर लेके फ़ौरन जा सको। Thanks for watching, bye bye.